अस्सलाम वालेकुम। चलिए आज के इस वीडियो की शुरुआत करते हैं और समझते हैं आप लोग के टेंथ क्लास के दरख़शा का बुक का जो सेकंड चैप्टर है जिसका नाम है bhabhi jaan, इसके ऑल क्वेश्चन आंसर को। मेरे हाथों द्वारा लिखा गया ये क्वेश्चन का आंसर है। ध्यान से देखिएगा, लफ्ज़ों को पकड़िएगा कि कौन कौन से लफ्ज़ों को यूज़ किया जाता है, किस तरह यूज़ किया जाता है, और लिखने के तरीक़ों को भी देखिएगा कि किस तरह लिखा जाता है। ठीक है, तो चलिए तो स्टार्ट होता है आप लोगों का मुख्तसर तरीन सवालात से, यानी कि अति लघु उत्तरीय प्रश्न से, जिसमें आप लोगों का सबसे पहला सवाल है sohail ajim abadi कहाँ पैदा हुए थे? तो वो पटना में पैदा हुए थे। ये हो गया इसका जवाब। दूसरा सवाल है कि sohail ajim abadi के बचपन का नाम क्या था? तो sohail ajim abadi के बचपन का नाम था सैयद मुजीबुर रहमान। ठीक है, तो ये जवाब में आप लोगों को लिख देना है। ठीक है, तीसरा सवाल है sohail ajim abadi के अफसानों के पहले मजमुआ, देखिए यहाँ पर अफसानों नून होना चाहिए, अफसानों के पहले मजमुआ का नाम क्या था और वह किस साल शाये हुआ? क्वेश्चन के कहने का मतलब ये है कि sohail ajim abadi का पहला कहानी का किताब का क्या नाम था और वो कब प्रकाशित हुआ? तो देखिए मैं इसका जवाब लिख दी हूँ कि उनके पहले अफसानवी मजमुआ का नाम चार चेहरे था, जो आज़ादी के बाद शाये हुआ, आज़ादी के बाद प्रकाशित हुआ। ठीक है, चार नंबर सवाल है sohail ajim abadi की इब्तदाई तालीम किस मदरसे में हुई, यानी कि उनकी शुरुआती शिक्षा किस मदरसे से मिली? तो देखिए उनकी इब्तदाई तालीम जो है ना नानिहाल में एक मुअल्लिम की सरपरस्ती में हुई। नानिहाल था उनका, वहाँ पर एक उस्ताद थे, वहीं से उनकी इब्तदाई तालीम मिली। ठीक है, तो ये हो गया आप लोगों का मुख्तसर तरीन सवालात। अब बात आती है मुख्तसर सवालात की, यानी कि लघु उत्तरीय प्रश्न की। इसमें जो सबसे पहला सवाल है वो ये है कि रुकैया भाभी के जिस देवर का किरदार कहानी में पेश किया गया है उसका नाम क्या था? यहाँ पर क्या था लिखना छूट गया है, क्या था होना चाहिए। ठीक है, तो आप लोग समझ जाइएगा। तो इसका देखिए मैं जवाब क्या लिखी हूँ कि कहानी रुकैया भाभी में रुकैया भाभी के जिस देवर का किरदार पेश किया गया है उसका नाम अख्तर था, जिसे रुकैया भाभी दिल व जान से चाहती थी और उसके साथ बच्चों की तरह मुशफ़िकाना बर्ताव करती थी। ठीक है, तो ये हो गया आप लोगों का फर्स्ट का आंसर। अब चलिए दूसरे क्वेश्चन की तरफ आइए। दूसरा सवाल है कि रुकैया भाभी के शौहर को बार बार क्यों जेल जाना पड़ता था? ठीक है, तो इसका जवाब मैं लिख दी हूँ, रुकैया भाभी के शौहर को बार बार इसलिए जेल जाना पड़ता था क्योंकि वह सियासी आदमी थे। उस वक्त तहरीक जदोजहद आज़ादी ज़ोरों पर थी, उस पर कई सियासी उन पर उन पर उन पर कई सियासी मुकदमात चल रहे थे। एक मुकदमा में जेल जाते थे, जेल से जैसे ही निकलते थे किसी दूसरे मुकदमा में उनको सज़ा हो जाती थी और इसलिए वो बार बार जेल जाते थे। ठीक है, देखिए कितने अच्छे तरीके से खूबसूरती से लफ्ज़ों को सजा कर लिखा गया है। आप लोगों को भी इसी तरह लिखना है। ठीक है, अब आगे बढ़िए तीसरे सवाल की तरफ। तीसरा सवाल है रुकैया भाभी किस लड़की की तालीम का खर्च खुद बर्दाश्त करती थी?
ठीक है, यानी कि रुकैया भाभी जो है वो किस लड़की की तालीम व तरबियत का फ़ीस देती थी, मतलब उसको पढ़ाती थी। ठीक है, तो इसका जवाब क्या होगा कि वह एक शमी नाम की एक गरीब लड़की थी जिसकी तालीम का खर्च रुकैया भाभी खुद बर्दाश्त करती थी। गुर्बत के बावजूद शमी, शमी को पढ़ने का बहुत शौक़ था और उसके वालिदीन, उसके वालिदीन उसकी तालीम का ख़र्चा उठाने के मुतामिल नहीं थे, इसलिए रुकैया भाभी की शक्ल में अल्लाह ताला ने उसकी तालीम का ज़रिया पैदा कर दिया। ठीक है, इस तरह आप लोगों को लिखना है। आगे बढ़िए, सवाल नंबर फोर। चार नंबर सवाल है कि रुकैया भाभी को सोने की चूड़ियों को क्यों फ़रोख्त करवाना पड़ा। ठीक है, यानी कि जो रुकैया भाभी थी उनकी जो सोने की चूड़ी थी, उनकी नहीं थी, उनकी बेटी की थी। रुकैया भाभी की बेटी का सोने का चूड़ी था, उसको क्यों फ़रोख्त करवाना पड़ा, क्यों बेचना पड़ा? तो इसका जवाब मैं लिख दी हूँ कि रुकैया भाभी को सोने की चूड़ियों को इसलिए फ़रोख्त करवाना पड़ा कि जिस कॉलेज में वह लेक्चरर थी उसी कॉलेज में एक शमी नाम की गरीब लड़की भी पढ़ती थी। उसकी गुर्बत और तालीमी ज़ौक़ देखकर रुकैया भाभी शमी के तमाम तालीमी अखराजात खुद बर्दाश्त करती थी। एक दिन शमी रुकैया भाभी के पास आई और अश्कों से लबरेज़ आँखों से सरापा सवाल बन गई। बहुत इसरार करने पर बोली कि भाईजान, एक मिनट रुकिए, बोली कि भाईजान को कल एमए के इम्तिहान का फॉर्म भरना है और कल आखिरी तारीख है, पैसे का कोई इंतज़ाम नहीं है, इसलिए bhabhi jaan अपने सोने की ज़ेवरात को फ़रोख्त करवा करने करके शमी के भाईजान का तालीमी कैरियर बना दिया। मतलब रुकैया भाभी जिस कॉलेज में वो लेक्चरर थी ना, उसी कॉलेज में शमी नाम की लड़की पढ़ती थी और वो एक दिन रुकैया भाभी के पास आ गई रोते रोते। वो आँखों अश्कों से लबरेज़ थी, आँख से बहुत ज़्यादा आंसू निकल रहा था, वो रो रही थी और ये सवाल बन गया। भाभी पूछने लगी कि क्यों रो रही हो, ठीक है, तो बहुत ज़्यादा इसरार करने पर शमी नाम की लड़की बताई कि मेरे भाई जान का एमए का इम्तिहान का फॉर्म भरना है जो कि कल आखिरी डेट है, ठीक है, और पैसे का कोई इंतज़ाम नहीं है। तो bhabhi jaan क्या की, अपनी बेटी की, अपने बेटी की सोने की चूड़ी थी उसको शमी को दे दी और बोली कि जाओ इसको फ़रोख्त करवा कर उसके फॉर्म, उसका अपने भाईजान का फॉर्म भर देना, ठीक है। तो ये हो गया आप लोगों का आंसर। चलिए पाँच नंबर सवाल है, रुकैया भाभी को जब फुर्सत मिलती थी तो वो अपना शौक़ पूरा करने के लिए कौन सा काम किया करती थी? तो देखिए इसका आंसर होगा, रुकैया भाभी को जब फुर्सत मिलती थी तो वो अपना शौक़ पूरा करने के लिए अपने अहबाब और शागिर्दों को ख़तूत लिखा करती थी। मकतूब अलैह में बहुत से ऐसे अफराद थे जो नए लिखने वाले थे और मज़मून नवीसी व दीगर तहरीरों से मुताल्लिक़ रुकैया भाभी से मशवरे तलब, तलब करते थे और रुकैया भाभी नहायत पाबंदी और ज़िम्मेदारी के साथ उन ख़तूत का जवाब दिया करती थी। ठीक है, ये हो गया फाइव का आंसर। अब आती है तवील सवालात की बात, यानी कि दीर्घ उत्तरीय प्रश्न, जिसमें लंबा लंबा आंसर होता है।
ठीक है, तो इसमें जो सबसे पहला सवाल है, रुकैया भाभी का सरापा कम अज़ कम दस जुमलों में तहरीर कीजिए। तो देखिए मैं इसका जवाब लिख दी हूँ कि रुकैया भाभी के सब व रोज़ का मामूल यह था कि वह सुबह सवेरे बेदार होकर घरेलू कामों में मसरूफ़ हो जाती थी। एक दिन उनका वह ज़माना था, एक उनका, हाँ एक उनका, यहाँ पर एक उनका वह ज़माना था जब चार पांच दाइया और नौकर होते थे, लेकिन अब एक ज़माना था कि जब उनके पास एक सिर्फ उनके पास सिर्फ एक नौकर था जो बाज़ार से सौदा सुल्फ भी लाता था और खाना भी पकाता था। सिर्फ चार सौ रुपये माहवार उनके कॉलेज से मिलता और पचास रुपये माहवार पर एक लड़की को ट्यूशन पढ़ाती थी। गोया यही साढ़े चार सौ रुपये उनकी कुल आमदनी थी और अखराजात की ज़िम्मेदारी पहले से भी ज़्यादा। सिर्फ अहल व अयाल के ख़र्च तक महदूद होता तो किसी तरह पूरा भी हो जाता, लेकिन अब रुकैया भाभी के अखराजात बढ़ चुके थे। जलसा जुलूस में मदद करती थी कई कई नादार, हाँ कई नादार लड़कियां सिर्फ रुकैया भाभी की इमदाद से तालीम जारी रखे हुए थी। ठीक है, और यहाँ तक कि कॉलेज की एक मुलाजिम की बेटी को अस्पताल जाकर दूध की बोतल पहुँचाती थी रुकैया भाभी। ठीक है, तो ये हो गया आप लोगों का फर्स्ट का आंसर। सेकंड देखिए, ठीक है, वैसे इसमें और ये और भी लंबा हो सकता था, लेकिन मैं आप लोगों को दिखाने के लिए कि कैसे लिखा जाता है, तरीका क्या है, इसलिए दिखाने के लिए मैं छोटा लिखी हूँ, उतना लंबा लंबा नहीं लिखी हूँ, लेकिन आप इसमें और भी जोड़ सकते हैं। ठीक है, दूसरा सवाल है कि रुकैया भाभी के किरदार को एक मिसाली किरदार बनाकर sohail ajim abadi ने कारी को हौसला देने का काम किया है, इस ख्याल से आप किस हद तक इत्तफ़ाक़ करते हैं? तो देखिए इसका जवाब मैं लिख दी हूँ, शामिल निसाब अफसाना रुकैया भाभी sohail ajim abadi की एक समाजी कहानी है। इस कहानी में sohail ajim abadi ने कहानी के उन्वान रुकैया भाभी को एक औरत के किरदार में पेश किया है जो एसार व क़ुरबानी और वफ़ादारी की एक बेहतरीन मिसाल है। इस अफसाने में bhabhi jaan के शौहर को सियासत का भी शौक़ था, जिसके नतीजे में वह बार बार जेल जाते रहते थे, लेकिन रुकैया भाभी शौहर से नाराज़ होने के बजाय उनका हौसला अफजाई करती थी और घर का सारा बोझ तन्हा उठाए हुए थी और हर्फ शिकायत भी ज़ुबान पर नहीं लाती थी और वो बहुत ही बहुत ही मुखलिस, हाँ बहुत ही मुखलिस और हौसलामंद औरत थी। उन्होंने गमों के दरमियान जीना सीख लिया था। इस इस तरह sohail ajim abadi रुकैया भाभी के किरदार को पेश करके कारी को हौसला अफजाई की है। ठीक है, तो ये हो गया आप लोगों का आंसर। ठीक है, अब तीसरे सवाल की बात आती है, यहाँ पर है तीसरा सवाल। तीसरा सवाल है, sohail ajim abadi उर्दू के किस अफसाना निगार से बहुत ज़्यादा मुतासिर थे, क्यों? क्वेश्चन के कहने का मतलब ये है कि जो sohail ajim abadi है वो किस अफसाना निगार, अफसाना निगार मतलब होता है कहानी लिखने वाला, किस कहानीकार, किस कहानी लिखने वाले सबसे लिखने वाले से सबसे ज़्यादा मुतासिर थे, मतलब प्रभावित थे, अफेक्टेड थे, और क्यों? तो देखिए इसका जवाब मैं लिख दी हूँ, sohail ajim abadi प्रेमचंद की शख्सियत और उनकी अफसाना निगारी से बहुत हद तक मुतासिर थे। यानी कि जो sohail ajim abadi हैं वो प्रेमचंद की शख्सियत, प्रेमचंद की अफसाना निगारी, प्रेमचंद क्या है, एक कहानीकार है, अफसाना निगार है, कहानी लिखा करते हैं, तो उनकी कहानी लिखने के तरीके और उनकी शख्सियत से बहुत ज़्यादा प्रभावित थे sohail ajim abadi. ठीक है, प्रेमचंद, क्योंकि यहाँ पर देखिए, क्योंकि प्रेमचंद ने पहली बार अपने अफसानों में हिंदुस्तान के देहाती माहौल को मौजू बनाया था। कसीराबाद गांव में रहने के वजह से हिंदुस्तान का असल तहज़ीब और मुआशरा का मरकज़ गांव को ही तस्लीम किया गया है। चुनांचा प्रेमचंद ने पहली बार अपने अफसानों के मौज़ूआत देहाती माहौल से लिए थे। उनकी अफसानों के ज़्यादातर वाक़ात और किरदार गांव से ही मुताल्लिक़ थे। यही वजह है कि sohail ajim abadi को प्रेमचंद के फ़न में ज़िद्दत और फ़ितरत की तरफ झुकाव नज़र आया और प्रेमचंद की शख्सियत से जज्बाती हद तक मुतासिर हो गए। शामिल निसाब afsana bhabhi jaan असलूब, हैयत और ज़ुबान के एतबार से sohail ajim abadi का एक कामयाब अफसाना है। sohail ajim abadi की कहानियों के मौज़ूआत और उसी नौइयत नौईयत की किरदार प्रेमचंद के फ़न से मुतासिर नज़र आते हैं। ठीक है, तो ये हो गया आप लोगों का आंसर। सवाल नंबर फोर की तरफ चलिए। चौथा सवाल है कि अफसाना भाभी के किस किरदार ने आपको सबसे ज़्यादा मुतासिर किया और क्यों? अफसाना जो bhabhi jaan आप लोगों को बुक में पढ़ना है, bhabhi jaan, उस bhabhi jaan कहानी में कौन से किरदार, कौन से कैरेक्टर ने आपको सबसे ज़्यादा प्रभावित किया और क्यों? तो मुझको तो बहुत ज़्यादा प्रभावित की bhabhi jaan, उसमें bhabhi jaan मुझको बहुत अच्छा किरदार लगी। तो देखिए मैं लिखी हूँ कि bhabhi jaan की उन्वान से निसाब में शामिल अफसाना sohail ajim abadi का एक बेहतरीन अफसाना है, जिसमें रुकैया भाभी मरकज़ी किरदार की हैसियत से सामने आती हैं। उनके किरदार की अज़मत का सही अंदाज़ की मसरूफ़ियात से होता है, यानी जब वह सुबह को बेदार होती तो पहले अपने बच्चों के खिलाने पिलाने और स्कूल भेजने का काम करती, फिर खुद भी नहा धोकर तैयार होती, फिर हाजतमंदों से मिलने का सिलसिला शुरू होता। सबों की ख्वाहिशात अलग अलग नौईयत की होती थी। कोई मुलाजमत की सिफारिश करवाता तो कोई कॉलेज में दाखिला और फ़ीस मुआफ़ी करने की सिफारिश करवाता। गर्ज जितने लोग उतने किस्म की सिफारिश, उतने किस्म की फरमाइश। सभी लोग इस मुगालते में थे कि रुकैया भाभी बड़े आदमी की बीवी हैं, हालांकि बड़े लोगों से उनका दूर का वास्ता भी नहीं रह गया था। घर का कॉलेज के घर और कॉलेज के अलावा भी वह ज़रूरतमंदों की हाजत रवाई किया करती थी। इसके अलावा रुकैया भाभी की मसरूफ़ियात भी बेपनाह थी। उनके पास बेशुमार ख़तूत आया करते थे, उनमें कसरत से न, उन नए लिखने वालों के ख़तूत हुआ करते थे। उन्होंने नामुआफ़िक हालात में जीने का फ़न सीख लिया था। यही वजह है कि रुकैया भाभी का किरदार हमें सबसे ज़्यादा मुतासिर किया। ठीक है, तो ये हो गया आप लोगों का आंसर। अब बढ़िए अगले क्वेश्चन की तरफ। सवाल नंबर पाँच है, देखिए sohail ajim abadi के बारे में अपने उर्दू के उस्ताद से मदद कर कम अज़ कम दस जुमले तहरीर करें। साथ ही यह भी तहरीर करें कि उनके अफसानों के दूसरे मजमूआ का नाम क्या था और वो कब शाये हुआ। तो इसमें आप लोगों को मैं हेल्प तो कर ही रही हूँ, पूरा हेल्प कर रही हूँ, डायरेक्ट जवाब ही लिख दे रही हूँ आप लोगों का। देखिए, सोहैल के बचपन का नाम मुजीबुर रहमान था। शुरू में शेर भी मौज़ू करते थे और सोहैल तखल्लुस रखते थे, इसलिए दुनिया अदब में सोहैल वह sohailajimabadi के नाम से पहचाने गए। यानी कि जो sohailajimabadi थे उनका रियल नाम था मुजीबुर रहमान, ठीक है, लेकिन वह शुरू में शेर व शायरी किया करते थे और जब वो शेर व शायरी किया करते थे तो उस शेर व शायरी में वो सोहैल तखल्लुस रखते थे, सोहैल नाम यूज़ करते थे और इसीलिए वो पूरी दुनिया में क्या हो गए, sohailajimabadi के नाम से फेमस हो गए, मशहूर हो गए, पहचाने जाने लगे। ठीक है, आगे देखिए, सोहैल की पैदाइश उन्नीस सौ ग्यारह ईस्वी पटना में हुई और वह एक ज़मींदार घराने से ताल्लुक़ रखते थे। सोहैल जब एक साल के थे तो माँ का साया से महरूम हो गए, चुनांचे उनकी परवरिश नानिहाल में हुई और वहीं एक उस्ताद से तालीम हासिल की। हसूल इल्म के ताल्लुक़ से sohailajimabadi गिरजा हैदराबाद, कलकत्ता और मुजफ्फरपुर जैसे इल्मी मराकज़ में रहने रहे। उसके बावजूद उसके बावजूद अफ्ताद तबा की वजह से आला तालीम से महरूम रहे। ठीक है, आगे भी मैं लिखी हूँ, देखिए, sohailajimabadi के अंदाज अंदर अफसाना निगारी का मिलान इब्तिदा से ही था। चुनांचा जब उन्होंने अफसाना लिखना शुरू किया तो फिर पीछे मुड़कर नहीं देखा और सौ से ज़्यादा अफसाना लिखे। उन्होंने अपनी मुलाजमत का आगाज़ ऑल इंडिया रेडियो से किया और मुलाजमत के सिलसिले में दिल्ली और कश्मीर में भी रहने का मौका मिला। सोहैल के अफसानों का दूसरा मजमुआ अलाव है और जिसकी इशाअत उनकी ज़िंदगी में ही हुई थी। ठीक है, तो ये हो गया आप लोगों का आंसर।
तो ये था आप लोगों का bhabhi jaan नाम के चैप्टर का ऑल क्वेश्चन आंसर, जिसको मैं एक एक कर कर बता दी और समझा दी। कोई भी कंफ्यूजन हो आप हमें कमेंट कर कर पूछ सकते हैं। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक शेयर तो बनता है, वीडियोस को लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए अपने पड़ोसियों के पास, अपने दोस्तों के पास। और हाँ, अगर आप लोग चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा ताकि जो भी मैं वीडियो अपलोड करूँ आप तक सबसे पहले पहुँचे। तो फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।